नमस्कार, bihar samvaddata देखना शुरू कर चुके हैं आप और मैं हूं आपके साथ आशुतोष उपाध्याय। यूट्यूबर मनीष कश्यप अब बिहार के जेल में ही रहेंगे। बेतिया कोर्ट में आज तमिलनाडु पुलिस ने उन्हें पेश किया था। अब इस दौरान कोर्ट ने कहा कि इस पर बेतिया में आधा दर्जन से ज्यादा मामले चल रहे हैं, इसलिए मनीष कश्यप को बेतिया जेल में ही रखा जाएगा और यहीं से तमिलनाडु मामले में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से उनकी पेशी होगी। वहीं एक तरफ district prosecution officer Umesh Kumar Vishwas ने कोर्ट में एक पिटीशन देकर अनुरोध किया कि यूट्यूबर पर patna में भी कई मामले दर्ज हैं जिसमें पेशी का आदेश है, इसलिए इसे patna जाने दिया जाए। जिसके बाद कोर्ट ने patna जाने का आदेश जारी किया और पेशी के बाद पुलिस जो है वो मनीष कश्यप को लेकर patna जा रही है। बता दें कि बेतिया व्यवहार न्यायालय में सोमवार को यूट्यूबर मनीष कश्यप को बीजेपी विधायक से रंगदारी मांगने और बैंक मैनेजर से अभद्रता के मामले में अलग-अलग कोर्ट में पेश किया गया, जहां तमिलनाडु में बिहार के मजदूरों के साथ मारपीट का कथित तौर पर फर्जी वीडियो शेयर करने के मामले में मनीष कश्यप तमिलनाडु के मदुरई जेल में चार महीने से बंद था, जहां बेतिया कोर्ट के आदेश के बाद तमिलनाडु पुलिस आज संपूर्ण क्रांति यानी कि जो वो ट्रेन है उससे लेकर आई थी। वहीं मनीष की सुरक्षा में साठ से सत्तर पुलिसकर्मी तैनात किए गए थे। स्टेशन से बाहर मनीष को बेतिया एसपी ऑफिस में कड़ी सुरक्षा के बीच लाया गया, फिर यहां से उसे कोर्ट ले जाकर पेश किया गया। तो वहीं कोर्ट के बाहर परिसर में मनीष के समर्थक की जो काफी संख्या में जो लोग थे वो जुटे हुए थे। उन्होंने नारेबाजी भी की और एक समर्थक पुलिस गाड़ी के आगे लेट गया। कोर्ट के बाहर हंगामे की स्थिति है। अब पुलिस समर्थकों को वहां से हटा रही है और एसपी कार्यालय के पास मनीष की मां और बेटे से मिलने की आस लगाए बैठी रही। उन्होंने जो मनीष की मां है उनको मिलने नहीं दिया गया। अब इस पर वह गेट पर बैठकर रोती रही। हालांकि बाद में कोर्ट में मनीष कश्यप से मां और भाई मिले। बीजेपी विधायक उमाकांत सिंह के साथ मारपीट करने और रंगदारी मांगने के मामले में मंझौलिया के पारस पकड़ी स्थित भारतीय स्टेट बैंक के शाखा प्रबंधक के साथ दुर्व्यवहार करने और सरकारी कार्य में बाधा डालने के मामले में बेतिया कोर्ट में पेशी हुई थी। अब इस दोनों मामले में न्यायालय की ओर से मनीष की पेशी कराने के लिए चेन्नई पुलिस और मदुरई सेंट्रल कारा को निर्देशित किया गया था। वहीं मनीष के बेतिया स्टेशन पर पहुंचने से भारी संख्या में जो समर्थक थे वो मौजूद थे, जिन्होंने मनीष को माला पहनाकर स्वागत भी किया। फिलहाल मनीष को बेतिया एसपी ऑफिस में रखा गया था, जहां आसपास किसी को भी जाने नहीं दिया जा रहा था।
वही बता दें आपको कि गेट के बाहर ताला भी लगा हुआ था। वहीं दूसरी तरफ कार्यालय के बाहर समर्थकों की भीड़ भी लगी है, जिस कारण पर्याप्त संख्या में पुलिस बल भी वहां मौजूद कराया गया है। मालूम हो कि तमिलनाडु में बिहार के मजदूरों के साथ कथित तौर पर मारपीट का फर्जी वीडियो शेयर करने को लेकर यूट्यूबर मनीष कश्यप की मुश्किलें बढ़ी थी। अब इस मामले में बिहार पुलिस की आर्थिक अपराध इकाई यानी ईओयू ने मनीष कश्यप के खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी। जब इस केस में छापेमारी शुरू हुई तो कई दिनों तक गिरफ्तारी के डर से मनीष कश्यप बिहार छोड़कर फरार हो गए थे। उसकी तलाश में कई जगहों पर छापेमारी हुई थी, जहां बेतिया पुलिस ने 18 मार्च को दूसरे केस में मनीष के घर की कुर्की जब्ती शुरू की तो उसने स्थानीय थाने में जाकर सरेंडर कर दिया था। अब उसी दिन patna से गई ईओयू की टीम ने उसे अपने केस में कब्जे में लिया और फिर रिमांड पर लेकर उनसे पूछताछ भी की थी और फिर उसे जेल भेज दिया गया था, जहां मनीष कश्यप के सरेंडर करने के तुरंत बाद तमिलनाडु पुलिस की टीम patna पहुंची थी। 30 मार्च को ट्रांजिट रिमांड पर तमिलनाडु पुलिस अपने साथ ले गई थी, जहां तमिलनाडु पुलिस ने मनीष कश्यप को मदुरई कोर्ट में पेश किया था। तब से मनीष कश्यप वहां की जेल में बंद हैं। वहां जाने के बाद ही उनके ऊपर एनएसए लगा दिया गया था। तमिलनाडु की जेल में बंद यूट्यूबर मनीष कश्यप ने सुप्रीम कोर्ट से सभी केस को एक जगह क्लब करने की मांग भी की थी, जहां सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की बेंच ने कश्यप की बेल और एनएसए याचिका पर सुनवाई से इनकार कर दिया था। कोर्ट ने कहा था कि हाई कोर्ट जा सकते हैं। वहीं सभी केस को एक जगह क्लब करने की याचिका को भी खारिज कर दिया गया था, जहां सुनवाई के दौरान बिहार सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि मनीष कश्यप जो है वो आदतन अपराधी है। मनीष कश्यप के वकील मनिंदर सिंह ने कहा कि अगर इस लड़के को इस अपराध के लिए सलाखों के पीछे होना है तो सभी पत्रकारों को जेल जाना चाहिए। इस पर कपिल सिब्बल ने कहा कि यह पत्रकार नहीं राजनेता है, क्योंकि ये पहले चुनाव लड़ चुका है। अब इस विषय को लेकर क्या राय है और सबसे बड़ी जो खबर ये सामने निकल के आ रही है कि मनीष कश्यप जो है वो अब बिहार में ही रहेंगे, उन्हें तमिलनाडु नहीं जाना पड़ेगा। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उनकी सुनवाई होगी। जो मदुरई जेल में वो बंद थे उसके जगह पर बिहार के बेतिया जेल में वो बंद रहेंगे, ऐसा सूत्रों के हवाले से खबर सामने निकल के आया है। फिलहाल आपकी क्या राय है इस विषय को लेकर comment बॉक्स में जरूर बताइएगा।